इस वीडियो को लाइक करें, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर, बैल आइकन ज़रूर पेस करें, हमारी निव वीडियो सबसे तहले देखने के लिए आदी प्रमुक है, सालों तक इन सीरियों ने दर्शकों का भरपूर मनोरणजन किया, बता दे, फिल्मों की तरहे अब एकता सीरियल का भी रीमेक करने जा रही है, जी हाँ, वे है अपने सुपर हिट सीरियल का सौटी जिन्दगी की को एक बार फिर दर्शकों के सामने एक दर्शकों में शुमार होता है, उनके पास शोहरत और पैसों के बिल्कुल भी कमी नहीं है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि खूब सूरत एकता इतना नाम और शोहरत कमाने के बावजूद आज भी कोवारी क्यों है, क्यों उन्होंने अब तक किसी से भी शादी नहीं की वैसे तो उनके hookups के कई किस से सामने आए लेकिन किसी से भी उनके रिष्टे की पुश्टी नहीं हो पाई, लेकिन इस बार उन्होंने खुद इस बात का खुलासा किया है कि एक समय ऐसा भी था जब उन्हें एक एक्टर से प्यार हो गया था लेकिन उनका ये प्यार मुकाम तक नहीं पहुँच पाया, इस सेक्टर से प्यार करती थी एक्टा, बता दें, एक्टा कपूर जिस सेक्टर से बे इंतेहा प्यार करती थी वे कोई और नहीं बलकि बलिवुड के किंग खान शाहरो खान है, हाल ही में एक्टा कपूर का एक वीडियो जारी हुआ था जिसमें वेह शाहरोख खान के साथ थी। जानकारी के लिए बता दें इस बार का साटी जिद्दगी की सीरियल के रीमेक में शाहरोख खान सूत्रधार बनकर नरेशन देने वाले हैं। वह टीन एपिसोड तक किरदारों का परिचेद दशकों से करवाएंगे। शाहरोख खान और एकत को कहा कि I love you sir. एकता ने बताया कि जब उन्होंने पहली बार शाहरोख को 4G सीरियल में देखा था तभी उन्हें उनसे प्यार हो गया था। वह शाहरोख को 4G सीरियल के दौरान ही अपना दिल दे बैठी थी और आज भी उन्हें बहुत पसंद करती हैं। 30 साल बाद होगी स इसी सीरियल में करीब 30 साल बाद होने जा रही है। हाला कि वे कौन बनेगा करोड़ती और क्या आप 5 भी पास से तेज है में नजर आ चुके हैं। लेकिन ये रियलेटी शोग थे ना कि सीरियल। सीरियल में अपने इस कमबैक के लिए शाहरोख बहुत एक्साइटेड शारूख ने अपने करियर की शुरुआत छोटे परदे से ही की थी। वह सरकस और 4G जैसे हिट सीरियल में काम कर चुके हैं। इसमें दर्शकों को उनका रोल बहुत पसंद आया था। फून की बॉलेवुड में पहली डेबियू फिल्म साल 19 सौबान में में दिल आशना है आई थी। इस फिल्म की प्रोड्यूसर हेमा मालेनी थी।